दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं EDU BAGICHA. EDU BAGICHA परिवार के तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों आज हम लोग इस सेशन के माध्यम से, इस सेशन का एकमात्र उद्देश्य है घर घर तक शिक्षा का दीप जलाना और घर घर तक शिक्षा का प्रकाश जो है, रोशनी जो है, उसको पहुंचाना। तो चलिए आइए हम लोग पिछले वीडियो में बिहार की नदियों से संबंधित मैप के थ्रू और चार्ट के थ्रू समझे थे। अब बिहार के जो जलप्रपात हैं, नद झील है और कुछ नहरें हैं, उसको हम लोग चार्ट के माध्यम से देखते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि ये फर्स्ट है त्रिवेणी नहर। त्रिवेणी नहर जो कि गंडक नदी पर स्थित है। बात करें तिरहुत नहर की, तो तिरहुत भी गंडक पर स्थित है, दोन नहर भी गंडक पर स्थित है और सारण और तेउर, ये पांच नहरें जो हैं, ये पांचों नहरें किस नदी पे है? गंडक नदी पर स्थित है। बिहार की मैप अगर हम लोग देखें, एक छोटा सा अगर मैप यहाँ बना बनाया जाए तो यहाँ ये जो बीचों बीच तो है गंगा नदी निकल गई, यहाँ से जो गंडक नदी आती है और यहाँ पे सोनपुर के पास आके मिलती है, तो यहाँ पे नहरें बनाई गई है और यहाँ पे नहर बना करके मतलब बाकी के जगहों पे सिंचाई का काम किया जाता है। यहाँ से कुछ उत्तर प्रदेश में भी आती हैं नहरें। तो चलिए हम लोग बिहार से संबंधित कुछ नहरों को देखते हैं। त्रिवेणी नहर गंडक नदी पर, तिरहुत नहर गंडक नदी पर, दोन नहर भी गंडक नदी पर और सारण नहर भी गंडक नदी पर और तेउर नहर भी गंडक नदी पर। ये पांच मुख्य नहरें हैं जो कि गंडक नदी पर स्थित है। जबकि बात करें कोसी नहर पे, कोसी नदी पे, तो एक पूर्वी कोसी नहर, जैसे कोसी की मैप अगर देखेंगे कि कोसी अगर यहाँ से आ रही है तो यहाँ से दोनों तरफ से नहरें निकली हुई है, तो एक पूर्वी कोसी नहर और एक पश्चिमी कोसी नहर। तो पूर्वी कोसी नहर को ही हम लोग राजपुर नहर के नाम से जानते हैं, जो कि अगर क्वेश्चन करेगा कि राजपुर नहर कहाँ स्थित है, किस नदी पर, तो कोसी नदी पर। अगर पूछे पूछेगा कि पूर्वी कोसी नहर, यानी ये पूर्वी कोसी नहर जो ये है, इसी को हम लोग राजपुर नहर भी कहते हैं। और बात करें पश्चिमी कोसी नहर अगर कहेगा तो तो स्पष्ट है कि कोसी नहर नहर नदी पर ही है, तो इससे नाम से ही स्पष्ट है। लेकिन अगर राजपुर अगर पूछे तो राजपुर को ही पूर्वी कोसी नहर कहते हैं और ये कोसी नदी पर स्थित है। देखिए ये रहा मतलब बिहार के कुछ फेमस नहरें जिससे कि सिंचाई की व्यवस्था की जाती है। अब देखते हैं कुछ जलप्रपात हैं, जो जलप्रपात एग्जाम्स वगैरह में पूछते हैं कि बिहार में जैसे ककोलत ककोलत जलप्रपात कहाँ स्थित है, तो ककोलत जलप्रपात जो है नवादा में स्थित है, जिसकी ऊंचाई सैंतालीस मीटर है, यानी कि सैंतालीस मीटर ऊंचा है ककोलत जलप्रपात। तेहलर तेहर, तेलहर जलप्रपात की अगर बात करें कि तेहलर जलप्रपात कहाँ है, तो वो कैमूर में है। बात करें करकट जलप्रपात का, तो करकट जलप्रपात भी कैमूर में है। दुर्गावती जलप्रपात जो कि काफ़ी फेमस है, वीवीआई है एकदम, कि दुर्गावती जलप्रपात रोहतास में है और इसकी ऊंचाई 90 मीटर है। यानी बिहार में सबसे ऊंची जलप्रपात की बात की जाए तो वो है क्या, दुर्गावती जलप्रपात, जो कि रोहतास डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। कर्मनाशा जलप्रपात की बात की जाए तो ये नाम से ही स्पष्ट है कि कर्मनाशा नदी है जो कि बक्सर में आकर यहाँ पे मिलती है, तो ये बक्सर में स्थित है। कर्मनाशा जलप्रपात बक्सर में स्थित है। बात करें धुआं कुंड जलप्रपात का, तो धुआं कुंड जलप्रपात और मंझर कुंड जलप्रपात, जहाँ भी लास्ट में कुंड लगा हुआ हो, धुआं कुंड या मंझर कुंड, ये दोनों जलप्रपात कहाँ है, सासाराम में है। सासाराम में कुंड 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 वाले जितने भी जलप्रपात है वो कहाँ है, सासाराम में है। ठीक है, तो हम लोगों ने नहर देख लिया, जलप्रपात देख लिया, बाकी है झील। झील को भी हम लोग देखेंगे।
हम लोग देख लेते हैं।
झील के बारे में पहले ये समझ ले कि ये झील आखिर है क्या। बिहार में झील को ही मन के नाम से भी संबोधित किया जाता है। मन समझते हैं कि मन क्या है, झील क्या है, कि नदियों द्वारा, नदियों के द्वारा जो रास्ते बनाए गए होते हैं उस पुराने रास्ते को छोड़कर एक नया रास्ता जो बना लिया जाता है, उससे नदी बह के चली जाती है और जो पुराना छूटा हुआ जो रास्ता है उसमें पानी एकत्रित हुए रहते हैं और वही चीज़ मन या झील कहलाता है। तो आइए बिहार के कुछ फेमस झील हैं जिसके बारे में हम लोग देखते हैं। ये है कांवर झील, जो कि बहुत ही फेमस झील है बिहार का। ये बेगूसराय में स्थित है। क्वेश्चन पूछेगा कि कांवर झील कहाँ स्थित है, तो कांवर झील बेगूसराय में स्थित है। इसको उनचालीसवां रामसर स्थल में जगह दिया गया है, यानी वेटलैंड क्षेत्र जो जितने भी हैं, वेटलैंड फील्ड, उसमें उनचालीसवें नंबर पे ये कांवर झील का नाम इस बार दिया गया है। बात करें गोगाविल, गोगाविल झील का, तो इसको कहीं कहीं गोगाविल या कहीं घोघा झील के नाम से भी जानते हैं। तो गोगाविल का है या घोघा झील का है, ये दोनों क्या है, कटिहार में है। कटिहार में याद रखेंगे। उसके बाद देखेंगे कुकेश्वर झील के बारे में कि कुकेश्वर झील कहाँ है, तो वो है दरभंगा में। कुकेश्वर झील दरभंगा में। सिमरी झील कहाँ है, तो सहरसा में। सिमरी झील सहरसा में। जगतपुर झील की बात करें तो ये भागलपुर में स्थित है, जबकि घोड़ा कटोरा झील राजगीर यानी कि नालंदा में स्थित है। घोड़ा कटोरा झील जो है राजगीर में स्थित है, नालंदा में, नालंदा जिला में। अनुपम झील की बात की जाए तो अनुपम झील कैमूर में स्थित है, जबकि मोती झील की बात की जाए तो ये मोती झील मोतिहारी में है, जो कि पूर्वी चंपारण मोतिहारी कहलाता है। मोतिहारी में ये झील है। सरैया मन, ये भी एक झील का ही स्वरूप है। जो सरैया मन जो है वो बेतिया में स्थित है, जबकि पिपरा मन जो है वो पिपरा में स्थित है। इस तरह से हम लोग बिहार के कुछ नहर, कुछ झील और कुछ जो है जलप्रपात के बारे में हम लोग देखें। उम्मीद करते हैं कि ये आपको समझ में आई होगी। इसको याद करना है, दो तीन बार वीडियो देखिएगा, आराम से याद हो जाएगा। और उसको पेन डाउन भी ज़रूर कीजिएगा। पेन डाउन करने से क्या होता है कि वो जो चीज़ याद है वो हमेशा के लिए स्मृति पटल पे क्या हो जाता है, अंकित हो जाता है। तो आशा करते हैं कि अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे तब तो घर घर तक, जन जन तक इस बात को पहुंचा पाएंगे। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए EDU BAGICHA के साथ। नमस्कार।